Hello friends, this is Jyoti Verma. Today I am going to start with our next lesson plan of Hindi. Hindi grammar का हम Next Lesson plan discuss करने वाले हैं, जिसमें हम डिस्कस करेंगे क्रिया। तो हिंदी व्याकरण का ये हमारा टॉपिक है आज का, प्रकरण क्रिया। और इसके अंदर हम सबसे पहले देखते हैं कि हमें ब्लैक बोर्ड एंट्रीज में क्या लिखना होता है। तो ब्लैक बोर्ड एंट्रीज क्या होती है हमारी, सबसे पहले हम दिनांक लिखते हैं जिस डेट को हम Lesson plan deliver कर रहे हैं। कक्षा सिक्स्थ, ये हम किसी भी क्लास में पढ़ा सकते हैं, जिस क्लास में हमारे syllabus में क्रिया होगी उस क्लास में हम पढ़ा सकते हैं। बनाने का पैटर्न पूरा यही रहेगा। विषय हम लिखते हैं हिंदी, उप विषय हमारा व्याकरण, प्रकरण हमारा क्रिया, कालांश जिस भी पीरियड में आप पढ़ा रहे हैं और जितने समय का ये पीरियड है, जितनी अवधि है उसकी, ये सारी चीज़ें आपको ब्लैक बोर्ड एंट्रीज में लिखनी होती हैं। उसके बाद हम स्टार्ट करते हैं सामान्य उद्देश्य। तो हिंदी को पढ़ाने के हमारे पास सामान्य उद्देश्य क्या-क्या होते हैं ये हमें लिखने होते हैं सबसे स्टार्टिंग में। तो सामान्य उद्देश्य हमारे कुछ फोर टू फाइव होते हैं, जिसके अंदर हम देखेंगे कौन-कौन से सामान्य उद्देश्य हम लिख सकते हैं। इसमें छात्रों में हिंदी भाषा के प्रति रुचि उत्पन्न होगी, मतलब बच्चे क्या करेंगे, इंटरेस्ट लेंगे किसमें, हिंदी भाषा में। नेक्स्ट है हमारा छात्र व्याकरण के नियमों से परिचित हो सकेंगे, यानी कि स्टूडेंट्स क्या कर सकेंगे, जो उनके व्याकरण के नियम हैं, जो भी रूल्स हैं उसके, उनसे इंट्रोड्यूस हो सकेंगे। उसके बाद है हमारा नेक्स्ट, छात्रों को भाषा तत्वों का ज्ञान प्राप्त होगा, यानी कि भाषा के जितने भी तत्व हैं उनका ज्ञान किसको प्राप्त होगा, स्टूडेंट्स को। फोर्थ है हमारा इसके अंदर छात्रों में शुद्ध भाषा बोलने व लिखने की रुचि का विकास होगा, यानी कि क्या डेवलप होगा उनके अंदर, एक शुद्ध भाषा, मतलब अच्छे तरीके से वर्ड्स को यूज़ करना, उसको लिखना, उसको बोलना, वोकेबलरी को यूज़ करना, ये सारी चीज़ें बच्चों के अंदर विकसित होंगी। नेक्स्ट है हमारा छात्रों में भाषा विश्लेषण की योग्यता विकसित होगी। उसके बाद हम लिखते हैं विशिष्ट उद्देश्य। विशिष्ट उद्देश्य हमारे मेन टॉपिक से रिलेटेड होते हैं। तो इसके अंदर हमारे पास चार होते हैं उद्देश्य। हमारे कौन-कौन से पक्ष होते हैं, ज्ञानात्मक, बोधात्मक, प्रयोगात्मक और कौशलात्मक। तो ज्ञानात्मक में हमें क्या लिखना होता है, छात्रों को क्रिया का विशिष्ट ज्ञान प्राप्त होगा। सेकंड है छात्र क्रिया का प्रत्यस्मरण कर सकेंगे। नेक्स्ट है हमारा भावात्मक में छात्रों में क्रिया को परिभाषित कर सके, छात्र जो है वो क्रिया को परिभाषित कर सकेंगे, यानी कि उसको डिफाइन कर पाएंगे। नेक्स्ट है हमारा छात्र क्रिया की संपूर्ण व्याख्या कर सकेंगे। अनुप्रयोगात्मक में क्या है, छात्रों को क्रिया से संबंधित जानकारी प्राप्त होगी। नेक्स्ट है हमारा छात्र क्रिया को समझकर अपना दृष्टिकोण विकसित कर सकेंगे। कौशलात्मक में क्या है हमारे पास, छात्र क्रिया शब्दों का मौखिक उच्चारण कर सकेंगे। उसके बाद नेक्स्ट है हमारा छात्र क्रिया शब्दों को अलग छांट सकेंगे, यानी कि उसको क्लासीफाई कर पाएंगे।
ये हमारे हो गए विशिष्ट उद्देश्य। उसके बाद हमारे पास क्या है, शिक्षण सहायक सामग्री। शिक्षण सहायक सामग्री में क्या है, चौक, डस्टर, श्यामपट्ट, संकेतक, ये सारी शिक्षक सहायक शिक्षण सहायक सामग्री यानी कि टीचिंग लर्निंग मटेरियल्स होते हैं। इसमें हम सामान्य रूप से ये सारी चीज़ें यूज़ करते हैं। और विशिष्ट रूप से अगर हमने कुछ क्रिया का कोई भी ऐसा चार्ट पेपर या कोई भी चीज़ बनाई है जो हम स्पेसिफिकली बच्चों को दिखा रहे हैं क्लास में लेसन प्लान डिलीवर करते वक्त, वो हमारा किसमें आ जाता है, विशिष्ट में आ जाता है। उसके बाद है हमारे पास पूर्व ज्ञान। जो बच्चों का पूर्व ज्ञान होता है उसको हम यहाँ पर अज्यूम करते हैं और यहाँ लिखते हैं छात्र क्रिया से संबंधित सामान्य जानकारी रखते हैं। उसके बाद है हमारे पास प्रस्तावना प्रश्न। प्रस्तावना प्रश्न में हम क्या लिखते हैं, जो भी प्रश्न हमें बच्चों से पूछने होते हैं अपने टॉपिक से रिलेटेड, अपने टॉपिक तक जाने के लिए, वो क्वेश्चंस हम यहाँ पर लिखते हैं और बच्चों के लेवल का लिखते हैं जिससे बच्चे आसानी से उसका आंसर कर पाएँ। तो छात्राध्यापिका क्रिया, इसमें हमें क्या लिखना होता है, सभी बच्चे स्कूल में क्या क्या करते हैं, मतलब जो छात्राध्यापिका क्रिया है उसके अंदर टीचर क्या कर रही है, अपना क्वेश्चन पूछ रही है जो भी उन्होंने प्रिपेयर किया हुआ है, और स्टूडेंट्स उसका एज it is answer देंगे। सब, सभी बच्चे स्कूल में क्या क्या करते हैं, पढ़ते हैं, लंच करते हैं, खेलते हैं, ये सारा यहाँ पर लिखा जाएगा। उसके बाद है सभी बच्चे घर पर क्या क्या करते हैं, गृह कार्य करते हैं, खेलते हैं, टीवी देखते हैं। आपकी मम्मी क्या क्या करती हैं, खाना बनाती हैं, सफाई करती हैं। उसके बाद व्याकरण नियमों के अनुसार ये सभी कार्य करना किसके अंतर्गत आता है, तो इसका बच्चे क्या करेंगे, आ, हम आ, आंसर नहीं कर पाएंगे, यानी कि मौन रह जाएंगे। तो ये समस्यात्मक प्रश्न होगा किसके लिए, बच्चों के लिए। उसके बाद हमारे पास क्या है, नेक्स्ट हमारा उद्देश्य कथन है। उद्देश्य कथन हम बोलते हैं बच्चों के लिए। इसमें हमें क्या लिखना होता है, छात्रों आज हम क्रिया के बारे में विस्तारपूर्वक अध्ययन करेंगे, यानी कि ये हमारा पूरा उद्देश्य कथन, स्टेटमेंट ऑफ the M होता है। नेक्स्ट हमारे पास क्या है, हम प्रस्तुतिकरण लिखते हैं। प्रस्तुतिकरण लिखते समय हम क्या लिखते हैं, यहाँ पर सबसे पहले हमारी जो हेडिंग्स होती हैं, शिक्षण बिंदु, छात्राध्यापिका क्रियाएं, छात्र क्रिया, शिक्षण विधियाँ, सहाय जो भी हमारी सहायक सामग्री होती है, श्यामपट्ट कार्य, मूल्यांकन, ये सारी चीज़ें हम यहाँ पर लिखते हैं। तो क्रिया सबसे पहले हम डिफाइन करेंगे, बच्चों को स्पष्टीकरण देंगे। जिन शब्दों से किसी कार्य के करने या होने का बोध होता है उन्हें क्रिया कहते हैं। जैसे सोनू खाना खा रहा है, सीता कपड़े धो रही है। छात्र जो है वो ध्यानपूर्वक सुनेंगे इस डेफिनेशन को, और हम यहाँ पर व्याख्यान विधि का यूज़ कर रहे हैं, तो यहाँ पर हम व्याख्यान विधि लिखेंगे। क्रिया के भेद, क्रिया के भेद में हम क्या लिखेंगे यहाँ पर, स्पष्टीकरण। क्रिया के दो भेद होते हैं, अकर्मक क्रिया, सकर्मक क्रिया। तो दो हमारे पास यहाँ पर भेद होते हैं। तो इसके अंदर हम क्या करेंगे, टोटली सारा डिफाइन करते चलेंगे बच्चों को और छात्र क्या करेंगे, ध्यानपूर्वक सुनेंगे। छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे और हम क्या कर रहे हैं, व्याख्यान विधि का यहाँ पर हम यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पर हम क्या बता रहे हैं, बच्चों को भेद बता रहे हैं कि कौन-कौन से क्रिया के भेद होते हैं। उसके बाद हम अकर्मक क्रिया को डिफाइन करेंगे। जो भेद हमने बताए हैं उनको हमें डिफाइन भी करना है। तो अकर्मक क्रिया जैसे कि इसमें लिखा हुआ है कि जिन क्रियाओं का फल कर्म या ना पड़े, कर्म पर ना पड़े और कर्ता पर पड़ता है, मतलब कर्म पर ना पड़े और कर्ता पर पड़ता है, उसे अकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे मोनू नहाती है, उसके बाद है दीपक सोता है, निशा खांसती खांसती है। मतलब ये सारे जितने भी सेंटेंस हैं ये किसके हैं, अकर्मक क्रिया के हैं। छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे, व्याख्यान विधि का हम यूज़ करेंगे। और जैसा कि यहाँ पर हम चार्ट पेपर दिखाएंगे तो चार्ट पेपर का एक मिनिएचर यहाँ लगा देंगे और यहाँ पर हम इसके भेद या फिर जो भी आपको यहाँ पर लिखना है वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं, जो आप क्लास में दिखा सकते हैं as a teaching learning material. उसके बाद आप इसमें ही बच्चों से एक प्रश्न पूछ लेंगे, क्योंकि मूल्यांकन प्रश्न बीच में पूछना ज़रूरी होता है। क्रिया शब्द बताइए, तो इसके अंदर क्रिया शब्द बच्चे बता सकते हैं। उसके बाद आप सकर्मक क्रिया बच्चों को डिफाइन करेंगे। जिन क्रियाओं का फल कर्म पर पड़ता है उसे सकर्मक क्रिया कहते हैं, मतलब इसमें कर्म पर पड़ता है, जो एक वो है हमारा, जिन क्रियाओं का फल कर्म पर पड़ता है उसे सकर्मक क्रिया कहते हैं। और उसके बाद हम क्या करेंगे, उसके एग्जाम्पल्स देंगे, जैसे कि आशु लूडो खेल रहा है, नंदिनी खाना खिला रही है, मोहन ट्यूशन जा रहा है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर बच्चों को क्या बताएंगे, डेफिनेशंस बताएंगे। छात्र ध्यानपूर्वक सुनेंगे और आप उसके बाद जो भी ब्लैक बोर्ड पर आपने लिखा हुआ है उसका मिनिएचर आप यहाँ पर भी लगाएंगे। तो क्रिया के भेद आपने कहाँ लिखे हैं, ब्लैक बोर्ड पर। अकर्मक क्रिया, सकर्मक क्रिया। सकर्मक क्रिया में भी किस तरीके से आप डिफाइन कर रहे हैं उसको, वो सारी चीज़ें आप जो भी ब्लैक बोर्ड पर लिख रहे हैं वो यहाँ पर भी आप मिनिएचर में लगाएंगे। तो सकर्मक क्रिया के जो भेद होते हैं वो आप यहाँ पर बता रहे हैं बच्चों को ब्लैक बोर्ड पर लिख के, जैसा कि इसमें सकर्मक क्रिया के दो भेद होते हैं, जिसमें एक कर्मक और द्विकर्मक। तो एक कर्मक को भी आपको डिफाइन करना है यहाँ पर और उसके बाद द्विकर्मक को भी। तो ये सारे क्या होंगे, क्या करेंगे आप, डिफाइन करके बच्चों को एग्जाम्पल्स के साथ बताएंगे। छात्र जो है वो ध्यानपूर्वक सुनेंगे। व्याख्यान विधि का आप यहाँ पर अच्छे से यूज़ करेंगे, पूरी पूरी तरीके से आप इसको स्पष्टीकरण देंगे हर टॉपिक का। एक कर्मक क्रिया जिस तरीके से आप यहाँ पर डेफिनेशन लिखी हुई है इस तरीके से आपको लिखना पड़ेगा और उसके बाद एग्जाम्पल्स भी लिखने हैं। उसके बाद आप पूरा टॉपिक पढ़ाने के बाद क्या करेंगे, बच्चों से पुनरावृत्ति प्रश्न पूछेंगे। पुनरावृत्ति प्रश्न में आप कैसे प्रश्न पूछते हैं, अपने टॉपिक से रिलेटेड जितना आपने पढ़ाया है उसमें तीन से चार क्वेश्चन या दो से तीन क्वेश्चन आप यहाँ पर लिख सकते हैं और यही क्वेश्चन आपको बच्चों से पूछने होंगे। जैसा कि इसमें लिखा है क्रिया के कितने भेद होते हैं, क्रिया किसे कहते हैं, सकर्मक क्रिया के दो उदाहरण लिखो। तो इस तरीके से बच्चों को आपको आप, आपको बच्चों से प्रश्न पूछने हैं, पुनरावृत्ति प्रश्न यानी कि रिकैपिचुलेशन क्वेश्चंस। गृह कार्य, गृह कार्य में आपको क्या लिखना है, क्रिया तथा क्रिया के भेदों के उदाहरण सहित व्याख्या करें। मतलब बच्चों को आपको एक गृह कार्य होम असाइनमेंट देना है जिसमें आपको बच्चों को जो भी आपने पढ़ाया वो पूरा बच्चों को लिख कर लाना है, यानी कि क्रिया भी लिखनी है, उसके भेद भी लिखने हैं, उसके उदाहरण भी लिखने हैं, सारी चीज़ें बच्चों को लिख कर लानी है। पर्यवेक्षक टिप्पणी के लिए आप यहाँ पर जगह छोड़ेंगे। जो भी टीचर आपका लेसन प्लान ऑब्जर्व करेंगे वो आपको यहाँ पर क्या करेंगे, रिमार्क्स देंगे, अपनी एक टिप्पणी लिखेंगे कि आपने कहाँ मिस्टेक की है या आपका लेसन प्लान बहुत ही इफेक्टिव रहा है, क्लास को आपने अच्छे से मेंटेन किया है, आपका ड्रेसिंग सेंस अच्छा है, आपने लेसन प्लान के अकॉर्डिंग ही पढ़ाया है। आपको सबसे ज़्यादा ध्यान रखना है कि जो भी आपने लेसन प्लान में लिखा है उसके अकॉर्डिंग ही आप उसको पढ़ाएँ, उसमें कोई भी नई चीज़ ऐड नहीं करनी, नया एग्जाम्पल ऐड नहीं करना, कोई भी ऐसी चीज़ छोड़नी नहीं है जो आपने वहाँ पर लिखी हुई है और आप उसको पढ़ाना भूल गए। तो इस तरीके से आपको पूरा लेसन प्लान अच्छे से डिलीवर करना है। आई होप फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, आपको सारी इन्फॉर्मेशन बहुत अच्छे से समझ में आई होंगी। अगर आपको कोई भी न्यू इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप मुझसे कमेंट करके कोई भी चीज़ें पूछ सकते हैं। जिस टॉपिक का आपको नया लेसन प्लान चाहिए बना हुआ वो भी आप कमेंट कर सकते हैं। So friends, thank you so much for watching this video. Subscribe my channel, share this video with your friends also, like and comment on this.